अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने घरों में आबाद रखे और ख़ुश रखे, आमीन सुम आमीन। आज की रेसिपी बहुत स्पेशल है, mutton mandi की रेसिपी है। ये रेसिपी काफ़ी रिसर्च करने के बाद मैं आपके सामने लाई हूँ और जो mutton mandi की जो रेसिपी होती है ऑथेंटिक, वो बहुत डिफ़िकल्ट होती है और घर में उसको बनाना बहुत मुश्किल होता है। तो मैं क्लोज़ टू दैट रेसिपी लेकर आई हूँ घर में ताकि इजीली बन जाए और वो जो मंदी का टेस्ट होता है, फ्लेवर्स होते हैं, वो आपको मिल सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम मंदी मसाला बनाएंगे। सबसे पहले साबित चीज़ें हूँ, काली मिर्चें साबित, Laung 4 से 5 अदद, Choti Ilaichi, जायफल का छोटा सा पीस और एक जावित्री, और इन चीज़ों को हमने ग्राइंड कर देना है बग़ैर भूने हुए। रेसिपी के जो INGREDIENTS हैं, रेसिपी कार्ड आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा, तो आप वहां से चेक कर सकते हैं क्वांटिटीज़ मैंने कितनी कितनी डाली हैं। इसको हमने ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसमें दूसरे मसाले जो पाउडर्ड फॉर्म में हैं वो डालेंगे। इसमें डाल रहे हैं हम वाइट पेपर पाउडर, Haldi, सौंठ और नमक। नमक आप हस्ब ज़ायका डाल दें या फिर 2 टीस्पून्स डाल दें। तो 1 किलो मटन के हिसाब से ये जो मसाला मैंने बनाया है वो जाएगा। तो ये मंदी मसाला आप चिकन में भी यूज़ कर सकते हैं, फ़िश में, मटन में यूज़ कर सकते हैं। इसको आप 1-2 दिन पहले बना के रख सकते हैं। मटन मैंने लिया है 1 किलो। आपने कोशिश करनी है कि बड़े बड़े पीसेस लेने हैं, Raan और जो शोल्डर के पीसेस होते हैं वो बेस्ट रहते हैं। हमने कहा था अपने कसाई को, लेकिन कसाई ने छोटे छोटे पीसेस कर दिए, तो मेरे पास अभी कोई ऑल्टरनेटिव नहीं था, तो मैं छोटे पीसेस ही ले रही हूँ। इसमें मैं मंदी मसाला ले रही हूँ, वो डाल रही हूँ और थोड़ा सा हम डालेंगे Oil. ये दो चीज़ें डाल के हमने इसको मैरिनेट कर देना है। ये काम आपने रात को करना है। इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। ओवरनाइट इसको हम मैरिनेट करेंगे, या अगर आपको जल्दी है तो आप इसमें थोड़ा सा कच्चा पपीता डाल दें और फिर मैरिनेट के लिए रख रख दें 2-3 घंटे, तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। एक बॉक्स में मैं इसको कवर करके रख रही हूँ, फ्रिज में रख दूँगी ओवरनाइट और सुबह को हम निकालेंगे। चावल मैंने लिए हैं Sela, आप Basmati भी यूज़ कर सकते हैं। 3 Glass मैंने चावल लिए हैं, इनको मैंने वॉश कर दिया अच्छी तरह से 4-5 दफ़ा। और इसमें मैं Haldi डाल रही हूँ, 2 tbsp भर के नहीं लेने हैं आपने Haldi, और इसको मिक्स करके आपने भिगोने के लिए रख देना है। Sela चावल को लगते हैं 2 से 3 घंटे, तो आप इसको आराम से भिगोने के लिए रख दें जब तक कि हम गोश्त निकालते हैं और उसको पकाएंगे। एक मैंने पॉट लिया है, देगचा है, उसमें नीचे मैंने पानी डाला है 4 से 5 Glass और इसके ऊपर हमने रैक रख देनी है। अब इसमें गैप्स हैं बहुत ज़्यादा, तो मैं क्या कर रही हूँ, इसके ऊपर मैंने एक दूसरी रैक रख दी जिससे गोश्त की जो बोटियाँ हैं वो नीचे की तरफ ना गिरें। और हाइट को बढ़ाने के लिए भी आप ये काम कर सकते हैं। अगर आपके पास बड़ी रैक है तो वो बेस्ट रहेगी, मेरे पास नहीं है तो मैं इसी से काम चला रही हूँ। इसके ऊपर हमने सारी बोटियाँ रख दी और इसको हम कवर कर देंगे। लो फ्लेम पे, बिल्कुल दम वाली आंच पे हमने इसको पकाना है। और कवर करके अब क्या करना है कि इसकी साइड्स पे हमने आटा हमने लगा देना है। साइड से जो गूंदा हुआ आटा होता है इस तरह से हमने लगा दिया ताकि स्टीम बाहर ना निकले और स्टीम के अंदर ये पकता रहेगा और इसके जो जूसेस हैं वो उस पानी में गिरते रहेंगे। वो पानी हम डिस्कार्ड नहीं करेंगे, वो हम बाद में चावलों में यूज़ कर देंगे। तो एक स्टॉक बन जाएगी जिसको हम चावलों में यूज़ करेंगे और ये स्टीम से बहुत अच्छा गल जाएगा। बिल्कुल लो फ्लेम पे आपने दो से ढाई घंटे इसको रखना है, उसके बाद इसको आप चेक करेंगे। अब इसको चेक करते हैं, दो घंटे हो चुके हैं। मैं इसको चेक कर रही हूँ कि गोश्त हमारा गल चुका है। अगर आप बड़े बड़े पीसेस ले रहे हैं तो उसमें आप थोड़ा सा विनेगर डाल सकते हैं या कच्चा पपीता डाल दें तो वो ज़्यादा अच्छा गल जाएगा। अब निकाल के देखते हैं कि ये गल चुका है कि नहीं। ठीक है, गल चुका है, ओवर कुक भी नहीं है और हमने ज़्यादा नहीं गलाना, बस परफेक्ट इसका गला होना होना चाहिए। तो इसको हम निकाल देंगे, बोटियों को रख देंगे एक हॉट पॉट में और ये नीचे जो यखनी है उसको हम यूज़ करेंगे चावलों में। तो चावलों के लिए हमने एक पॉट में वन फोर्थ कप Oil लिया है, उसको गर्म करेंगे और इसमें Darchini, Choti Ilaichi, Tez Pat और Laung डालेंगे, काली मिर्चें साबुत डालेंगे। थोड़ा सा इसको हम फ्राई करेंगे और इसके बाद हम डाल देंगे प्याज। प्याज दो मीडियम ले लें या एक बड़े साइज़ की ले लें, स्लाइस करके हम डालेंगे और इसको थोड़ा सा हम पकाएंगे। प्याज जब ट्रांसपेरेंट कलर की हो जाएगी तो फिर हम इसमें और चीज़ें ऐड करेंगे। ठीक है, इसको हम ट्रांसपेरेंट होने तक पकाएंगे। अब इसमें हम डाल रहे हैं lehsan का पेस्ट वन टीस्पून। आप इसमें जवे हैं वो क्रश करके भी डाल सकते हैं, वो फिर आप तीन जवे ले लीजिएगा। इसको थोड़ा सा हम पकाएंगे। और अब क्या करेंगे, चावल जो हमने भिगो के रखे थे इनका पानी हम निकाल देते हैं। आप चावल देख सकते हैं पीला रंग आ गया इन पे। हमने सारा पानी ड्रेन करके और चावल डाल दिए हैं। अब इसमें और पानी डालेंगे। आ, तीन Glass मैंने लिया है तो साढ़े चार Glass मैं पानी डाल रही हूँ। उसमें स्टॉक भी आ, शामिल होगी। तकरीबन ढाई Glass स्टॉक थी और उसके अलावा जो था मैंने पानी डाल दिया। ये डाल के हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और नमक आप चेक कर लें, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और एक चिकन क्यूब डालेंगे। चिकन क्यूब है या बीफ क्यूब है, कोई भी हो आप उसमें डाल सकते हैं, तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा। इसको हम मिक्स करेंगे और तेज़ फ्लेम पे, तेज़ आंच पे इसको हम आ, कवर करके, लेकिन आपने फुल कवर नहीं करना, थोड़ी सी जगह आपने छोड़नी है। इसको हम पकाएंगे। बीच में एक दफ़ा इसको हम मिक्स कर लेंगे ताकि अगर चिकन क्यूब अच्छी तरह से ना डिज़ोल्व हुआ हो तो वो मिक्स करने में घुल जाएगा।
इसको दोबारा कवर कर लेते हैं और इसके पानी जब खुश्क हो जाएगा फिर हम इसको दम देंगे। पानी खुश्क हो चुका है, अपने हल्की आंच कर देनी है, दम वाली फ्लेम कर देनी है। इसको घुमा के एक दफ़ा हम दम लगा देंगे। ऑथेंटिक जो रेसिपी होती है उसमें ये बेक होता है। इनके अपने जैसे तंदूर होते हैं उसमें होता है, नीचे चावलों की लेयर होती है, ऊपर गोश्त रखा जाता है, उसी का पानी, उसी के जूसेस चावल में गिरते हैं और उसमें वो टेस्ट डेवलप होता है। वैसे मैं ओवन में बना के आपको रेसिपी दिखा सकती थी, लेकिन वो ज़रा मुश्किल हो जाती है, हर कोई नहीं बना सकता। तो एक इजी वे है जो हर कोई ट्राई कर सकता है। फ्राइड अनियन है, वो हम ऊपर से गार्निश करेंगे। और ये बादाम है, मैंने इनको छील के और आधा करके इनको फ्राई किया था थोड़े से ऑयल में, वो ऊपर से हमने गार्निश किए हैं। लेमन के स्लाइसेस आप काट के रखते हैं और इसके ऊपर हमने जो मंदी गोश्त बनाया था वो रखेंगे और हमारी मंदी तैयार है। लेकिन ये इनकम्प्लीट है विदाउट द मंदी चटनी एंड सलाद। तो चटनी और सलाद की रेसिपी के लिए मैंने एक साथ दूसरी वीडियो अपलोड की है, तो वो आप चेकआउट कर सकते हैं और ज़रूर बनाइएगा। मुझे बताइएगा कमेंट्स में कि आपको कैसी लगी ये रेसिपी। और आ, मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी मेरी वीडियो पसंद आई है आपको तो इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और दूसरी रेसिपीज़ के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ऊपर लिंक्स और बिल्कुल एंड में आएंगे लिंक्स, वो आप चेक कर सकते हैं। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।